नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुगधा और मेरे चैनल पे आप सबका बहुत स्वागत है आज हम एक lotus painting बनाएंगे इस painting की सबसे खास बात इसका background है इसके background के लिए आज हम एक बहुत ही unique और मज़ेदार painting technique सीखेंगे इस technique का नाम है bokeh effect तो bokeh effect के लिए बहुत सारे छोटे बड़े circles का हम इस्तेमाल करेंगे और जो final outcome होता है, जो final look होता है वो बहुत ही आकरशक होता है और ये जो background technique है आप किसी भी और painting के लिए भी इस्तेमाल कर सकते है तो बहुत ही useful technique है और वीडियो शुरुआत करने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजे वीडियो का लाइक कीजे और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजे इस painting के लिए हमें चाहिए acrylic colors, round brush, liner brush, fine tip marker, scrub sponge और ये canvas अगर आपके पास canvas नहीं है तो आप acrylic paper का भी इस्तेमाल कर सकते है तो चलो आप painting की शुरुआत करते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने एक बहुत ही simple सा sketch पनाया है अभी हम इसे जल्दी से outline करेंगे outlining के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ fine tip marker painting करने से पहले मैं अपने sketch को black color से outline करना prefer करती हूँ ताकि painting करने के बाद भी हमें अपना sketch दीखे कई बार होता क्या है कि अगर हमने outline नहीं की है तो paint के नीचे हमारा sketch ढख जाता है और disappear हो जाता है फिर हमें पता नहीं चलता कि यार हमारा lotus गया कहाँ पे वीडियो की शुरुआत में मैंने आपसे कहा था कि इस painting की खास बात इसका background है तो यहाँ पे मैंने background painting की शुरुआत कर दी है यहाँ पे मैं एक scrub sponge का इस्तेमाल कर रही हूँ यह वही sponge है जो आप आम तोर पे अपनी kitchen में इस्तेमाल करते है sponge painting के बहुत काम आता है इससे बहुत बढ़िया texture आता है, look मिलता है colors को blend करना भी बड़ा असान हो जाता है तो background painting के लिए मैं sponge इस्तेमाल कर रही हूँ बड़ी तेजी से अपने colors को blend कर पा रही हूँ और इतना सुन्दर look आप उरड़ी देख सकते है कितना प्यारा दिखने लगा है इस background के लिए हम एक बहुत ही unique painting technique का इस्तेमाल कर रहे है जिसका नाम है boke effect तो boke effect में होता क्या है कि हम circles का इस्तेमाल करते हैं एक बहुत ही आकरशक background paint करने के लिए circles जो है वो अलग-अलग sizes के होंगे कुछ बड़े होंगे कुछ छोटे होंगे और जो colors है वो वही colors होंगे जिससे हमने background painting अल्रेड़ी करी हुई है तो ज्यादा तर circles जो है वो green और yellow की shades में ही बनेंगे ताकि background में एक harmony बनी रहे जब ही आप sponge से background paint कर रहे है तब ही आप थिक acrylic paint का इस्तिमाल करें लेकिन जब ही आप circles paint कर रहे है तो उसी acrylic paint में आपको बहुत ज्यादा पानी डालना है उसको पतला बनाना है इससे होता क्या है कि आपको बहुत बढ़िया translucent effect मिलता है और आपके painting का look बहुत बढ़िया होता है तो देखिए हमारा background कितना प्यारा लग रहा है अब जल्दी से हम lotus painting की तरफ मुड़ते है lotus painting बहुत ही असान है सिर्फ pink और white colors को अच्छे से blend करना है और हो गया हमारा lotus ready तो अभी मैं lotus के stems और leaves paint करूँगी इसके लिए मैं एक liner brush का इस्तिमाल कर रही हूँ जिससे detailing बहुत असान हो जाती है इस lotus की stems और leaves में थोड़े decorative तरीके से बना रही हूँ जहां मेरा imagination ले जा रहा है वहाँ पे जा रही हूँ तो आप भी जब पेंटिंग करें तो अपने आपको restrict ना करें जहां पे भी आपकी creative energy आपको ले के जा रही है जहां पे आपकी imagination आपको ले के जा रही है वैसे आप painting करें तो आप उसको और भी ज्यादा enjoy करेंगे तो देखो हमारा painting ready है और कितना बढ़िया लग रहा है आप ही इससे जरूर try करे That's it guys इस painting को घर पे जरूर try करे You will enjoy it a lot अगर आपके पास कोई doubts है queries है या फिर आप किसी specific type का art देखना चाहते है तो जरूर comment करें ताकि मुझे भी आपके opinions पता चले Also say hi to me on Instagram जाते जाते इस video को like जरूर करें और I will see you next week with another video तब तक खुश रहे और painting करते रहे